मान्नी मंत्री जी मान्नी अद्यक्ष मोहदय अधिरंजन जी रूख ना हो मेरे रिप्ला हो जाए तब तर मान्नी अद्यक्ष मोहदय आज National Institute of Pharmaceutical Education and Research बिल्ड के amendment पर कुल मिला के 24 मान्नी सदस्ट्रों ने अपना अपनी बात रखी है आज का दीन भी महत्वपुन दीन है आज डॉक्टर बाबा साहिव आम्बेड का जी का महा निर्वान दीन है और जिसको सिंबोल ओफ नॉलेज के नाम से दुनिया जानती थी कई पदिविया थी, कई डिगरी दॉक्टर बाबा साब के पास थी और ये डिगरी का विशए ही आज सर्चा का विशए है नायपर एक पोस्ट ग्रेजवेट पीहट डिगरी देती है और अधिक डिगरी देने के लिए कई एमेंड मेंन लेके मैं आज सन्मानी सदन में आया हूँ ये सदन में हमारे हनुमान बेनिवाल जी बोल के गये मुझे कि हमने बोला है हमारा नाम आना चाहिए तो मेरी तुछ फरज ही है मैं नाम बुलना ही चाहिए सभी का अमारे अब्दूल खालेज जी राज़्दी पराई जी डोक्टर वीरास्वामी कलानी दी जी अमारे सोगत रोजदादा डोक्टर संजीकुमार जी सीरंग अप्पा भार्ने जी डोक्टर अलोग कुमार सुमन जी चंद्रानी मूर्मू जी कोवरदानेश गूगल बाबा पे मुहमद जावेज जी, अनुराग शर्मा जी, एस वैंकटेश जी, इती मुहमद बशीर जी, एम सेल्वा राज जी, प्रैम चंद्रन जी, हनुमा नमरे बेनिवाल जी, देन कुरिया कोज सुनिता दुबे जी, प्रतिमा मंडल जी, डॉक्टर स्रिकान सिंदे जी, पी रविंद्रनाज जी, नौनित रवी राणा जी, अधिरंजन चोदरी जी, फुर मिला के, 24-24 संमाल जी सांटसदों ने बील में अपना महतुपन सुजाओ भी रखे, सबी ने एक, एक ही बात बोली है, बील अच्छा है, सबी का कंसंस है, कि हमें बील को पारिद करना है, बील में अपने अपनी अपनी और से अपना सुजाओ भी रखा है, में केवाल एप बिल के क्या बिंदू है और क्यो विशेщее लेकर आएं मैं पहले बता देता हूँ और कूल मिला कि हम चार एमेंट्मेंड ले के आए हैं, यह एमेंट्मेंड है केवाल, चार एमेंड्मेंड के माध्यम से हम क्या करना चाहते हैं बिल में, एक मुहाली हमारी National Importance Institute थी, और उसके बाद 6 नहीं Institute बनी, तो एक National Importance थी, तो 6 में कोई क्लेरिफिकेशन नहीं था तो उमने तई किया कि सभी 6 और प्लस वन साथ हमारे इंस्ट्यूट है वो और आगे इंस्ट्यूट हमें खोलनी है करे लोगों ने सुझा दिया कि हमारे यहां भी खोलनी चाहे तो अगले आने वाले दिनों में चितनी भी इंस्ट्यूट बने यह सब नेशनल इंपोर्टन्स नाइपर इंस्ट्यूट बने एक उसमें महतोपोणा हमारा संशोधन है एमेंडमेंट है दूसरा एमेंडमेंडमेंट यह है कि आज हम केवाल मास्टर डिग्री ही देते हैं और प्याच्डी की डिग्री देते हैं लेकिन समय बदला है दिरंजन जी इसलिए सब अंडर ग्रेज्वेट एजुकेशन भी मिले एकेडेमिया से लिंकेज हो उस सेल्फ सस्टेन बने आग देश में दस हजार से जादा फार्मेसेटिकल इंडस्टीज है जो बड़ी इंडस्टीज है उसके पास रिसर्च इनिट होता है रिसर्च की विवस्ता होती है परन्तु चो छोटी इंडस्टीज है उसके पास रिसर्च का इस्टाबलिस्ट में नहीं होता है तो रिसर्च में पर उसको सहयोग दे तो उसका खर्ज भी कम होगा और नाइपर को इनकम भी होगी और यहाँ पढ़ने वाले स्टुडेंट को टैनिंग भी मिलेगी एक उद्देश है की अधर और भी उसमें कोर्सिस चालू हो और तीसरा उसमें एक सभी नाइपर तो बनती जा रही है और सभ पर अपनी अपनी ओर से काम करे तो उसको comprehensive काम करने के आवश्च्टा होती है और हमें target तै करना होता है मैं आगे बतावँगा जैसे की हमारे देश में critical कोई medicine नहीं बनती है तो हर institute को कोच ने कुछ हमें mandate देना चाहिए और यह कौन तै करेगा सरकार को किस की requirement है परतमान स् और उसका उपयोग देश को हो इसलिए हमने एक national council बनाने की बात कही है और national council बनने से सोगत रहे दादा उसमें हम जो board of governance का कोई अधिकार नहीं ले रहे हैं के पास अधिकार है वो अधिकार वहां ही रहेगा national council है वो advisory body के रूप में काम करेंगे और यहां कई सन्मानी सदर्शन ने अपनी बात रखी कि उसमें H.C.S.T. का प्रतिनी दित्व नहीं एक गवर्निंग बोड़ी हमने कम की तो वो जो 22 की संख्या थी उसको कम कर दिया और 12 कर दिया और वहां जो H.C.S.T. के कैंडिडेट थे हमारे सन्मानी सांसत भी उसमें थे उसको काउंसिल में ले लिया तो उसका प्रतिनी दित्व हमने खत्म नहीं किया है उसका प्रतिनी दित्व ओर्डेडी काउंसिल के तोर पर हमने रखा ही है तो ये भी एक उसमें महतुपूर्ण हमारा विशय है और कुल मिला के ए नाईपार में काउंसिल बनाना और डिग्री देना अधर अंडर ग्रेड डिग्री चालो करना और सभी को नेशनल इंपोर्टन्स कोशित करना और गवर्निंग बोड़ी में सदर्श्ट संख्या कम करना एक चार सुजाओ हम लेके चार एमेंट्मेंट लेके आये थे सभी ने उसमें बहुत सकारात्मक और हकारात्मक बात कहिए मैं आप सभी सनमानी सदर्श्टों का आभारी भी हूँ और उसमें से जो जो कॉमेंट भी आई है जो जो बात भी आई है मैं उसको थोड़े से पहले क्लेरिफाई कर दूँ क्योंकि हमारे अधिरंजन जी ने तो वहां से आगय से तो मुझे पहले से चालो करना चाहिए ले जनवश्दी का कई लोगों ने उल्लेक किया जनवश्दी स्टोर और जनवश्दी आपने कहा कि हमने किया में बता दो कि अच्छी स्किम उन्होंने भी शरूप उन्होंने ही शरूप की थी 2008 में 2008 में जब यूपिय की गवर्मेंट थी तो उन्होंने कहा कि एक जनवश्दी मतलब जेनरिक मेडिसीन लोगों को मिलनी चाहिए हम सरकार में 2004 में तो उस वक्त छे साल हो चुका था केवल 103 स्टोर था और वहां 300 से कम टाइब की मेडिसीन मिलती थी और जो स्टोर था एक एक के बाद वो बंद हो रहा था बाद में मोदी जी ने मुझे जिम्मेवारी दी मे में M.O.S. हुआ करता था और मोदी जी ने को में मिलने गया तो माननी प्रधान मंदी जी ने मुझे कहा कि स्यवा का कारी है और करना चाहिए और रूची लेके करो तो में M.O.S. हुआ करता था मेरे पास और कोई ज़्यादा काम नहीं था तो एक काम में में लगा क्योंकि गरिबों का काम था मेडिसीन आप एक प्रिस्क्रिप्शन लिख देना एक बात होती है लेकिन प्रिस्क्रिप्शन के डाइगनोसिस करना एक बात होती है निदान हो गया सो रुपीज फी दे दी लेकिन जब मेडिसीन लेने के लिए जाते है तो मेडिसीन बहुत महंगे होत है Cancer के Medicine और आज तो Hebit to Bigด इस बड़ रहा है क्या है Diabetes Hamilton लेनी परती है क्या है BP है फिडियन लेनी परते है Cancer पेशंटल की ऊठते हैं करल पर ऐसमें परहिसी लेनी परते हैं काडियाइक पेशंट मेडि सिन लेनी पर्मेनेट दो तीन हजार रूपीज उसका मेडिसीन में चला जाता है और उसमें उसकी बच्चे की पड़ाय हो जाती है उसमें उसका घर का गुजरान चल जाता है तो उसको सस्ती दवाये मिले उसके लिए काम करना चाहिए मोदी जी ने मुझे मार्गदर्शित किया मैंने काम उठाया आज मुझे सदन को बताते हैं खुशी हो रही 8500 देश में जनवसुदी स्टोर है 400 से अधिक टाइप की मेडिसीन वहां उपलब्द हो रही है और 400 से जादी और 56 से जादा मेडिकल डिवाइस उपलब्द हो रहा है पर डे 15 10 से 15 लाख लोग जनवसुदी स्टो क्योंकि दुनिया क्या करती है अपने यहां रिसर्च करके पेटन करके महंगी उसकी ब्रांडेट मेडिसीन इंडिया में बेचती है और दुनिया हमारी जनरिक मेडिसीन खाती है आज आप जाओ अमरिका में 40% इंडिया में बनी हुई जनरिक मेडिसीन का यूज होता है और हम branded medicine खाते हैं तो ये उसके लिए awareness कैसे आए ये awareness का काम करने के लिए जनवश्रुदी store चलाया गया ये जनवश्रुदी store का नतीजा ये निकला कि पहले देश में देश में जैनरिक medicine का share के वल 2% हुआ करता था आज वो 8% से ज्यादा है जैनरिक medicine का share ये बढ़ने लगा लोगों को सस्ती medicine मिलना लगी मैंने एक study करवाई थी कि जनवश्रुदी store के माध्यम से लोगों को कितना फाइदा हुआ तो आकलन ये निकला कि प्रति वर्ष 8000 जनवश्रुदी store से जो जैनरिक medicine सस्ती दवा मिलती है cancer की medicine है market में branded में एक tablet का 200 रुपीज 300 रुपेज होता है जनवश्रुदी store पर जाते हैं तो 50-60 रुपीज में मिल जाती है कई लोग और लाम भी लाइन लगी होती है ये बात सही है कि कभी आप जनवश्रुदी store पर गए कोई भी फार्मसी पर आप जाओ तो वहां 100% medicine हो ऐसा जरूर नहीं है आप कोई cardiac doctor हो और उसके अगल वगल में कोई medical store है तो वहां आपको काडिया के अनुरूप medicine वहां जादी उपलबद होती है कोई MD doctor होता है तो वहां इस टाइप की medicine जादी होती है 100% medicine आप जो मागो हो ही medicine सबी जगह पे मिल जाए ऐसा जरूर नहीं है तो ये जनवश्रुदी store पर भी मैं ऐसा नहीं दावा करता हूँ कि जो भी मागया हो medicine ल दूसरा आपने हमारे स्रिकान सिंदे जी ने भी अच्छी बात कही आपने भी ये रेज किया कि API हम दुनिया पर dependent नहीं होना चाहिए ये हमाए क्योंकि देश में भी ये तो बहुत बड़ा 130 करूर की आबादी का हमारा देश है और हमें भी medicine की requirement है इतनी आबादी हमारी उस मैं ये भी आपको बता दू कि ये सब PSU मर के कब मर गए हमने आके नहीं मा रहा है तो मरा हुआ ही था हमने तो कोशिश की है कि उसको ट्रेटेजिक सेल करे और जो बचे उसको बचाए हमारे सुप्रिया बेन ने कहा तो कि आप जो पिंपरी में penicillin का plant है मैं प्राइमरी स् हमारा सिलेबस का पार्ट था कि देश में सबसे बड़ा penicillin का plant कहा है कारखाना कहा है तो हम लिखते थे कि पिंपरी में penicillin का सबसे बड़ा भारत में API penicillin का plant है ये हमारी एक समय के लिए pride थी लेकिन ये क्यो मर गई ये समय में मर गई जब दूनिया में globalization हुआ और globalization मे WTO के अंतरगत सारी दुनिया free trade करने लगी तो कई country ने ये मोके का फाइदा उठाते हुए अपने यहां बड़ी बड़ा कारखना लगा दिया और सस्ते दाम में API बनाके penicillin का API बनाके इंडिया में डम करने लगे हमारी company मरने लगी उस वक्त जो आपने ध्यान रखा होता तो आज की ये स्थिती मरने की स्थिती नहीं आती होती उस वक्त उसको कैसे रोके इसा प्रयास करने की आवश्यक्ता थी है नहीं हुआ नहीं हुआ तो नहीं हुआ हमने ये करने के लिए किसी नहीं नहीं कहा था तो मोदी जी देश के प्रधान मंत्री बने और मोदी जी न तो बहुत critical स्थिती हो जाती है, हमारे यहाँ formulation industries है, लेकिन उसको चलाने के लिए आपने का कैसे हम चाहिए, starting, key starting material चाहिए, API चाहिए, intermediate चाहिए, यह हम बाहर से लाए, और बाहर वाला में देने बन कर दे तो हमारी क्या स्थिती, उसको मते नजर, उसको देखते नजर, हमने उसके पर deeply काम करना शरू किया और ASA 51, 51 API identify किया, कि यह API 80% से ज़्यादा दुनिया में से हम import करते हैं, और यह हमारे देश में जो नहीं आएंगे, हम नहीं बनाएंगे, तो कभी हमारे देश में medicine की crisis हो सकती है, उसको यह विशे को लेते हुए, रधान मंदरी जी ने कहा कि उसके पर काम करना शरू को, मानने अध्यब जी मुझे यह सदन को बताते हुए, खुशी हो रही है कि यह 51 API इंडिया में बने, इसके लिए PLI 1 स्कीम निकाली, 4,000 करोर रुपया के सहयोग से, यह स्कीम से क्या किया, कि हमारे यह API इंडिया में बनानी है, और दुनिया में ह में उसके बीच में क्या viability gap funding है, हम बाशन देंगे तो नहीं industrialist नहीं बनाएंगे, हम कितनी भी बात करें, लेकिन वो viable होना चाहिए, मतलब हम उससे कब प्योक्र करेंगे, दुनिया से के market के बराबर market हम उसको मिले, कई AC API है, जो दुनिया से हमें हमारे यहां manufacturers करें, तो ज सो रुपीज का बनाते हैं, तो बीस रुपीज हमने देने के लिए API स्कीन में प्रावधान किया, कई AC API थे, उसमें 10% की कमी थी, उस viability gap funding के लिए 10% की आवशक्ता थी, उसमें हमने 10% दिया, इतना ही नहीं, यह उसको बनाने के लिए, हमें pharma park बनाने की आवशक्ता होगी क्योंकि उसमें hazardous implement होता है, जब API बनाने की बात होती है तो, तो उसमें cluster development और पार्क के मध्यम से development करना होता है, तो हमने देश में ऐसे 4 pharma park, 1100 करोड रुपीज के खर्च से pharma park बनाने के लिए तई किया, जिसका उप्योग करके हम देश में bulk API manufacturing कर सके, हमने यह किया है, हमें किया है देश को भविश में ऐसा कोई संकट का सामना ना करना पड़े और देश की जरूरियाद देश में ही पूरी हो जाए, हमने यह भी किया, API, PLI, 1Skim निकाले, 4,000 करोड की, बाद में हम वहां तक नहीं रुके, हमने कहा कि देश में API का production हो इतना ही नहीं, हमें फा मार्केट में इंडिया के फार्मा इंडस्ट्री अपना माल बेचे है और हम देश और दुनिया को अबलाइज कर सके, इसलिए हमें PLI 2, 15,000 करोड रुपीज की PLI स्कीम निकाली, उसमें एक चीजों को मैं प्रत्यक्ष देखा है और उसके पीछे रातों तक हमने उजागरा किया है, तब जाके ये करके देश भविष्ट में सशक्त कैसे बने, देश मजबूत कैसे बने, और माने अध्यक्ष महदाई जब देश में पेंडामिक स्टार्ट हुआ और फर्स्ट लोकडाउन चल रहा था, उस वक जैसा आपने मेंशन किया, हमने देश में उस वक देख डेवलप्ट कंट्री की क्या हालत होई थी, 15-15 दिन एजित्रोमाइसीन नहीं थी, डेवलप्ट कंट्री में जिसका हैथ इंफ्रास्ट्रक्चर हम स्प्रॉंग मानते है, विवस्ता केश हो गई थी, एसी स्थिति में हिंदुस्तन 150 कंट्री में अपनी मेडिसीन रश्टी से हम उसको देखते हैं, हमने कभी ये विशई पर रादनिती करने की कोशिश नहीं की, हमने विवस्ता कैसे स्ट्रॉंग और इस और जब सेकंड वेव इंदिया में आया और हमें के दिकत हुई, तब अमरिका के प्रेसिडेंट को एक कहना पड़ा, कि भारत ने फ देश में में काले विस्तार से विस्तरूत रूप में मैंने रखा था, देश में आपने उस वक्त काल भी कहा था कि वैक्सिन मैनुफेक्चरिंग देश में होता है, मैं मानता हूँ वैक्सिन मैनुफेक्चरिंग देश में होता है, और दुनिया का 60% शेर वैक्सिन में बाद में वो पेटेंट फ्री हो जाते थे या तो में लाइसेंस देते थे तब हम मैनुफेक्ट्रिंग करते थे हमने ये विश्री से बहार निकरने के लिए जब फॉस्ट वेव चल रहा था तब चिंतन किया तब उसके पर माइंड एप्लाई किया क्यों यहां नहीं करना है सभी कम्पनी काम हे लगी भारत सरकार की कम्पनियां काम पर लगी क्या आवश्कता है उन्नों ने उसवक्प पहलया विश्री रखा था ति साथ हम इसलिए रिचेश्च यहां अब मनें कहा कि तुरंध ही करना है नहीं होगा हमारी सिस्टेम ही यह सी है हमारा rules regulation ही ऐसा है हमारा कानून ही ऐसा है हमारी procedure ही ऐसी है ये करते-करते में 3 साल लग जाता है हमने ये सारी व्यवस्था को सरल कर दिया और 9 महिने में ये इंडिया के साइंटिस्ट ने research करके हमें vaccine दे दिया उसका नतिजा ये निकला है आज देश में co vaccine, Indian research, Indian manufacturing चाइकोवD DNA vaccine, दुनिया 20 साल से उसके पीछे मेंनत कर रही है DNA vaccine बनाने में सक्सेस नहीं रही है हमारे साइंटिस्टों ने पारत सरकार के प्रोस्षण है हमारे साइंटिस्टों ने DNA vaccine भी बना दिया और उसका manufacturing भी चालो कर दिया अगले दिनों में और दो vaccine इंडिया में उसका थर्ड ट्राइल का data सब्मिट हो चुका है हम अपेक्षा करते हैं कि ओर data और उसकी ट्राइल सक्सेस रहे तो और दो company इंडिया की ही Indian research Indian manufacturing आएंगे वो आज के रहे कभी medicine को दवाई को भारत ने कभी कारोबार और business की द्रस्टी से नहीं देखा है वसुदेव कटुमबकम की हमारी संस्कृती और हमारी परंपरा है हमने उसको कभी business बाद में देखा है सेवा पहले देखे दुनिया को मदद करना ये भारत की रितीनिती कार्यपदत्ती रही है हमने हमारी जरुरियत पूरी की इतने से ही हमने ऐसा नहीं सोचा कि हम एक दो company बना ले और हमारी requirement पूरी हो जाए vaccine जादा बनाने की आवशक्ता नहीं है हमने सोचा है वसुदेव कटुमबकम हमें हमारा भी ख्यार रखना है हमें दुनिया को भी मदद करना है हम तो लाप शूब के संस्क्रति वाले लोग है हम लाप की भी बात करते हैं हम अपनी तो बात करते हैं लेकिन हम शूब दूसरे लोगों की भी दूसरे की कल्यान की भी भावना को भी समझते हैं उसको भी मदद करते हैं और इसलिए आज दुनिया हमारे साथ हमारे पास वैक्सिन के लिए दुनिया की कंट्री वैक्सिन माग रहे थे लेटिन अमरिका और केरेबियन कंट्री समूग के राजदुतों 29-29 राजदुत ने एकठा होके मुझे बुलाया और उन्होंने कहा कि हम में वैक्सिन चाहिए मैंने कहा हमरे पास वैक्सिन एक्सेस है हमारा एक्सेस वैक्सिन हम आपको अवश्चत देंगे मोदी जी ने कहा है कि हमें दुनिया को मदद करनी है और आज दुनिया में भारत का वैक्सिन एक्सपोर्ट होने लगा है हमने उसमें कोई जगह पे आप कि उसकी लाइफ लाइश लाइफ होती है उचे मैने मेंखपाइट कर जाता है क्यों कि बीजेटी क्यों नहीं ले रहा है ये वैक्छिन सही नहीं है और सिनेशन के इतना हुंवर फिलाया जा रहा था स्थिति हो गई थी देश में कम्पनियों के पास है पढ़ा था हम यूज़ नहीं करते थे तो क्या करना बताओ इस स्थिती में वेक्शन तो हमें आपने वेक्शन एक्स्पोर्ट क्यों कर दिया यह हमें जलना पड़ा तो यह स्थिती में अधिता और दादा अधि भंगाल में दादा के राज्य में भी वैक्सिन पड़ा हुआ है, दादा के दादा के स्टेट में भी वैक्सिन पड़ा हुआ है, सबी स्टेट में आज 20 करोड से अधिक डोज देश में उपलब्द है, जहां जिसको campaign चलाना हो, जनता को मदद करने की भावना हो, हमें criticism करें हमें कोई दिकत नहीं, मोदी जी के प्रतितों जो कहते हैं, हर तिन उटके कहते ही रहते हैं, मोदी जी उसको कोई प्रतितन नहीं देते हैं, लेकिन अपने अपने क्षेत्र में आपको vaccination drive चलाने के लिए हम नहीं रोकते हैं, वहाँ vaccine पढ़ा हुआ है, क्रिपिया करके, आप जाए जोश से एक बार अपने क्षेत्र में meeting करकर के, चलो अभी नहीं कोई variant आए है, उसके पहले हम vaccination आपके district में भी पढ़ा हुआ है, तो औ और दूसरा, एक बूल मिला के, हमने देश में medical device, आज चो उसमें एक अधिरण जंजिन में correction करूँ, API नहीं, हमें medical device 70% आज के दिन में import करना पड़ता है, तो उसके लिए भी import क्यों करना पड़ता है, उसमें में नहीं जा रहा हूँ, पिछले हुआ होता तो हमें इतना न medical device भी, देश में market बढ़ रहा है, देश में middle class बढ़ रहा है, देश में प्रदान मंत्री जी की ओर से health code development के रूप में देखा, health code development का एक पार देखा, और without development, हमें देश को develop होना है, और हम health को उप्यक्षित नहीं कर सकते हैं, यह बाव से, आईश्रमान भारत स्रैनी चली, आईश्रमान भारत health and wellness center 456 गाओ के बीच में एक, उसके बाद 10 करोड फैमिली को आईश्रमान भारत जन आरोगी योजना चली, तीसरा, सभी का record आपके पास रहे, आप भी कोई treatment लिया है, और treatment क्या लिया, आपका report क्या है, संगरहित करके file लेके घुमना पड़ता है, उसक इसको digitally record रग सके, digitally आप लेबर डिटी से connect कर सके, digitally आप सारी विवस्ता को उपलिबद करवा सके, इसलिए आईश्रमान भारत digital mission चलाया, और fourth, आईश्रमान भारत health infrastructure के माध्यम से 64,000 करोड रूपीज करके, एक district में 100 करोड रूपिया खर्ज करके, वहां के health infrastructure को मजबूत क करने का काम किया है, अध्यक जी बात मेरे अपूरी करनी है, अभी तो मैं प्रारंबिक स्टेप में पहुचा हूँ, मैं शौट में करता हूँ, लंबा नहीं खिसना है, आप जब को आपको अच्छी information मिलेगी, जो आपको उपयोगी भी होगी, तो कूल मिला के, ये health को development के स शरू किया, उसका अच्छा नतिजाए निकल रहा है कि एक गरीब व्यक्ति भी, ये तो बे सच है तो स्विकार नहीं पड़ेगा, आज एक बार थी कि गरीब लोगों को कहां treatment लेने के लिए जाना है, तो गरीब लोगों को treatment लेने के लिए जाना है सरकारी अस्पताल में, और हाँ, एक समय था, एक समय था, कि कोई गरीब लोगों को, कोई गरीब लोगों को treatment लेनी है, तो कहां जाना, क्योंकि सरकारी अस्पताल में, कोई सुखी समरुद्ध लोगों को treatment क्या लेना, तो कि private hospital में, private hospital में सुविधा होती है, गरीब लोगों के लिए सरकारी hospital में जाना, सरकारी hospital को भी सक्षम करना है, वहां भी best level की treatment मिले, और कोई patient को private hospital में जाना है, तो गरीब लोगों को भी आईशमान भारत योजना की तह है, ताथ 20,000 dispensary को identify किया है, वहां एक बेड अमीर लोगों का होता है, और बगल का बेड यहां जो पिछडे वंचित लोगों की गरीब, पिछडे वंचित लोगों की दानिश भाई ने बात की न, यह हमने किया है भाई, उसके लिए क्या करना चाहिए, उसको हमने एक अमीर के बराबर दिया है, और उसके लिए सुविधा दी है, इस तरह से प्रयास है कि देश को उत्तम से उत्तम स्वास्ताई सुविधा प्राप्त हो, और जब देश दुनिया के साथ, दुनिया में, और उसाब एक जज़बा होता है, मुझे मिलने के लिए मैं ministry देखता था, तो एक Ambassador, राजदूत, मुझे मिलने आता था. तो उन्होंने एक बार बात बात ने मुझे कहा कि मुझे आपको मिलना अच्छा लगता है. तो मैंने कहा क्यों मुझे मिलना अच्छा लगता है? तो में मेरे मन में अंतिजरी हुई कि वो उपने काम से आते थे तो उन्होंने कहा की आप Ambassador में चलते हैं न तो मैंने के मैंने सुचा की उसमें क्या हो गया मुझेलोट की थि indicator तो मैं Ambassador से चलता था Ambassador मैंने कहा कि मैं Ambassador लेकर मुझे प्रोवाइड की है Shipping Minister तो लेकर चलता हूँ लेकिन बाद ने उन्होंने कहा कि ये टेक्णोलोजी हमारी है उसका उसको गवरो होता है जब हमारी इंडस्ट्रीज दुनिया मेडिसिन सप्लाई करती है हम कोई देश में दुनिया में जाए और वहाँ मेडिन इंडिया लिखा हो हमें गवरो महसुस हो के नहों मनिय अध्यक्ष मोदई देश को गौरोग कैसे प्राप्त हो। देश, सीर, उचाव, आपको भी दुनिया में जाने का आउसर मिला होगा। हम भी दुनिया में जाते हैं कोईने कोई कंट्री में। कितना बदल हुआ आपने प्रत्यक्ष मेहसूस किया होगा। आज इंडिया के कोई नागरीक दुनिया में सीर खड़ा करके रखने का गवराव यह तो मोदी जी नहीं दिया है, वो तो मानना पड़ेगा, वो तो मानना पड़ेगा, मननी अद्धक्ष मोदेग, केने के लिए तो बहुत कुछ है लेकिन यह बिलकुल मिला के एक चार एमें हमने रखा, और जब यहां स्टेंडिंग कमिटी की शिफारिश मिली थी, यह शिफारिश भी हमने मान ली है कई और जो शिफारिश नहीं मानी है, या तो हमने यह एसी ही है, मैंने प्रत्यक्ष देख लिया है उसको, और नियम में रूल्स, रेगुलेशन, रूल्स जब बन मैं बता दो, बता दो सार, बता दो, यस सर, मैं बता दो एक बार मेरा पुरा हो जाने के साब में रिप्लाई, आपको रिस्पोंड भी करूँगा, रिस्पोंड भी करूँगा, मैं दादा रिस्पोंड करूँगा, बंगाल केमिकल्स, मैं आपने जो एक वहां नाइपर की भी बात की और मैं चाहता हूँ कि बंगाल केमिकल्स के पास लेंड है वहाँ नाइपर को में लेंड देने के लिए जा रहा हूँ मैं उसमें आपका सहयोग भी मागूंगा थोड़ा सहयोग के आवशकता है आप मुझे थोड़ा कर दीजिए तो यह वहाँ उसको केमपस मिल जाए वहाँ उसको केमपस मिल जाए यह भी बहुत जरूरी है क्योंकि और उसका ट्रेटेजिक सेल है उसको अंडेट परसंट सेल नहीं करना है उसकी लाइबिलिटी है वो खतम करने है आपके ही एंप्लोईज है का यूनियन वही यूनियन मेरे पास आते है उसकी उसको पैसा देना है तो उसको ट्रेटेजिक सेल करके बंगाल केमिकल्स का ट्रेटेजिक सेल करना है हिंदुस्तार एंटिबाइटिक्स का भी ट्रेटेजिक सेल करना है के वाल लेकिन भी आज तक कोई एंप्लेज को हमने एडिशनल पैसा दे दे के किसी को सेलर के बिना नह जान्ते समझते हैं उसकी ऊसके पर डिपेंड कि अध्यक्ष मोदाई अध्यक्ष मोदाई केवल सवाल इतना ही है सवाल यास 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 इस्ट्रीट से क्या समझने इस विलका क्यों जो आप दो गया है अध्यक्ष मोदाई उसमें सवाल ऐसा है सवाल दूसरा कुछ नहीं मैं भला आदमी हूं तुम्हें रिप्लाइ दे देता हूं तो मुझे पूछ लेते हैं बाकी तो मैं ऐसा करके के भी देता हूं कि यह पार्ट नहीं है आपका लेकिन थोड़ा सिधा आदमी हूं तो जो एक माननीय सदशन है चैंगल चैंगल पेट में एक छेसो रुपीज से रुपिया से ज्यादा खर्च करके एक वैक्सिनेशन उनिट बना रहे थे कई कारण थे उसमें और इंफ्रास्ट्रक्टर रेडिय हो गया है हम दो तिन ओप्शन पर काम कर रहे हैं मैं इतना पक्का का यह सदन के आउस में कहना चाहूंगा कि हम चालू करेंगे हमें आवशक्ता होगी तो स्टेट करेंट का विश्ए नहीं है और उसको कैसे करें गहां उन्यसिस कर रहें करेंगे वहां उसको बंद नहीं हो इन्वारी मुझे का 3-4 डोलर का वेक्सिन है तो दुनिया को सस्ता मिलता है और यह हम कर सकते हैं तो माननी अध्यक्ष मोदय मैंने ये चार केवल चार एमेंडमेंट लेके मैं आया हूँ सभी लोगों ने उस पर मुझे सहयोग किया है इसलिए मैं सभी माननी ये सदश्चों का अबार व्यक्त क करता हो और आप सब उसको युनानीमसली पास करें इसी मेरी रिक्वेस्ट है